हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें तिलक किसी ने सची कहा है, मित्रता और मानवता को धन या निर्धनता के तराजु में नहीं तौलना चाहिए श्री कृष्ण और सुदामा का ये प्रेम आज इस संसार के लिए मित्रता और मानवता की एक परिभाशा बन गया है कौतु हल भरे ये जिश्य सब देखे रहे सुद बुद भोके क्रिष्ण दोड़े कहा जाते है उड़के चले हैं पीछे मुड़के ना देखे लीला देखने वाले तो कुछ समझ ना पाते हैं किरते हैं पड़ते हैं फिर उठ चलते हैं पर पालों कभी दासियों से टकराते हैं कौन ये महत्व पूण आ गया है ध्वारबे की अगवानी करने को ऐसे अखुलाते हैं अगवानी करने को ऐसे अखुलाते हैं दीनों के बंधू करणा के सिंधू लेकर ननों में जल बिंदू सारे नातों से बढ़े के एक नहका नाता निभाने चले हैं भमण करी जो फूलों के रत पे चल कर वो पथरी ले पत पे नंगे पाओं जो आया उसको नंगे पाओं बुलाने चले हैं सर्शन की अभिला शाथ होके जगत हसाई से व्याक लेहोके आस के ठुक्रे सुदामा संजो के अश्रू में जीवन दूबाने चले हैं सेम पर इक्षा की घड़ी आई मित्र के नाम की हो ना हसाई मित्र परायने कृष्न कनाई भूठा मित्र मनाने चले हैं सुदामा सुदामा किधर गया मेरा मित्र अरे सुदामा नजल दिया था वो तो लॉट का द्वार का धीश कहां इस तरफ गये किधर इस तरफ सुदामा लो वो फिरा गया सुदामा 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 देखने वाने प्रिश्म की जैजे का सुदामा तुम मुझसे मिले बिना ही लोट जा रहे थे तुमने आने में बहुत तेर जो लगा दी थी आने में तो बहुत तेर तुमने लगा दी थी सुदामा कितने वर्षों बात याद किया है मुझे मैं तो तुम्हें कभी भूला ही नहीं था तो आये क्यों नहीं इतने वर्षों वह असल में तुमने सोचा होगा कि मैं द्वारी का धीश बन गया हूँ तो तुम्हें भूल जाओंगा, तुम्हें पहचानूंगा तक नहीं, है न? हाँ, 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 मेरे यही सोचा था, और इसलिए, जब तुम्हारा बुलावाने में देर हो गई, तुम्हें लोट चला था वाह, मेरी दोस्ती का अच्छा मोल लगाया है तुम्हें, हाँ, सुदामा, तुम्हें मेरी मित्रता पर भरोसा तक नहीं रहा, हाँ, अरे तुम्हें यह कैसे सोच लिया कि मैं अपने बाल सका को दुआर से ही लोट जाने दूँगा, हाँ, पताओ, क्या मैं, क्या मैं इतना ग बसकरो, बसकरो, मुझे शभागर दो, मुझे से भूल हो गई, मुझे से भूल हो गई वाह, दिल भी दुखाते हो, और शमा भी मांगते हो चलो, चलो भीतर, वहीं सब बाते होंगी नहीं मित्र, क्यों? जिसमेकार तुमने, सारे संसार के सामने मुझे गले लगा लिया, मेरी शान बढ़ गई, मेरा मान बढ़ गाया अब मुझे भी तो मित्रता नीवानी चाहिए न? मुझे कुछ ऐसा नहीं करना चाहिए, जिससे तुम्हारी इस शान को बढ़ लगे, तुम्हारी मान हान ही हो, इसलिए मैं यही से लोट जाता हूँ मेरे राजमहल में तुम्हारे जाने से मेरी शान को बटा कैसे लगेगा? देखो, एक तरित्र ब्राम्मर इस भटे हाल में राजभावन में प्रवेश करेगा तो, तुम्हारे राज्य करमचारी और अथिकारी क्या सोचेंगे? सुदामा, तुम आज भी उतने ही भोले हो जितने बच्पन में थे अरे, इसमें मान हानी कैसी? अरे मित्र, तुम्हारी चर्ण धूल के इस पर्श मात्र से मेरे भवन का कण कण पवित्र हो जाएगा तुम्हारे आगमन से मेरा मान कई गुना और बहर जाएगा लोग युगों युगों तक हमारी मित्रता को याद रखेंगे सम्मान करेंगे हमारी मित्रता का अरे तुन्हें ये सोच भी कैसे लिया कि मैं तुझे यहां से चले जाने दूंगा दौरपाल आग्या राजेश्वर सार्थी से कहो कि रत लाए और हमारे परम मित्र के भव स्वागत का आधेश दो जो आग्या चलो मित्रता हो तो ऐसी हो कोई सोच भी दें सकता था कि एक निर्धान ब्राम्मान द्वारी का धिश्ट का मित्र हो सकता है मित्र भी कैसा जिसके लिए त्रिलो की नाथ नंगे पैरों दोड़ते हुए आये थे उसका स्वागत करने सर पर मुकुट तक नहीं था उस समय यू लग रहा था जैसे श्री कृष्ण द्वारी का धिश्ट नहीं है बलकि सुदामा की तरह एक साधान मनुष्य हैं किसी ने सची कहा है मित्रता और मानवता को धन या निर्धनता के तराजु में नहीं तॉलना चाहिए श्री कृष्ण और सुदामा का ये प्रेम आज इस संसार के लिए मित्रता और मानवता की एक परिभाशा बन गया है सत्य तो ये है कि आज लोग मित्रता के नाम पर अपने अपने स्वार्थों की सिध्धी करते रहते हैं आओ आज हम शपत ले कि जीवन भर हम श्री कृष्ण और सुदामा की तरह निश्चल और निश्वार्थ प्रेम भाव से मित्रता के पवित्र बंधन को निभाएंगे करते हैं